सुबह के नाश्ते में अगर आपको sattu Ka paratha मिल जाए तो आपका दिन ही बन जाए। प्रोटीन से भरपूर होता है, बच्चे भी इसे बड़े पसंद से खाएंगे। तो पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम आटे का डो बना के तैयार करेंगे। एक कप मैंने गेहूं का आटा लिया है, इसमें आधा चम्मच अजवाइन डाल लिया है और आधा चम्मच ही मैंने यहाँ पर नमक डाला है। और हाथों से ऐसे क्रश करते हुए कसूरी मेथी डालेंगे। दो चम्मच मैं यहाँ पर तेल डालूंगी। पहले हम आटे को ऐसे हाथों से मिक्स कर लेंगे, अभी पानी का यूज़ नहीं करेंगे। और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करेंगे। ध्यान रहे कि आटे को बहुत ज़्यादा गीला नहीं करें और ना ही ज़्यादा सख्त करें। इसी तरीके से आटे को गूंथ के इसका डो तैयार करेंगे। इधर मैंने आटे को बहुत अच्छी तरीके से गूंद लिया है। अब हम इसमें लगाएंगे थोड़ा तेल। तेल लगाने के बाद बस 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे, ढक के रखेंगे। अब हम बनाएंगे सत्तू का एक मसाला। आधा कप मैंने सत्तू लिया हुआ है, ये आसानी से आपको ग्रोसरी शॉप में मिल जाएगा। साथ ही हम डालेंगे कलौंजी आधा चम्मच और वन फोर्थ चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे हींग, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, बारीक कटा हुआ प्याज मीडियम साइज का और हरी मिर्च दो से तीन। और ये डाला मैंने अचार का मसाला। इससे इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है, इसे स्किप बिल्कुल भी ना करें। और आधा कटा हुआ नींबू का रस इसमें ऐड करेंगे और ऊपर से डालेंगे धनिया के पत्ते और इस मसाले को हमें मिक्स कर लेना है। हाथों से मिक्स कर लेंगे क्योंकि हाथों से ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है। सत्तू के मसाले को हमें बहुत ज़्यादा सूखा नहीं करना है। इस तरीके से जब हम मुट्ठी बंद करें तो इस तरीके का होना चाहिए, वरना आप इसमें एक दो चम्मच तेल ऐड कर लें सरसों का। अब ये आटा भी हमारा सेट हो चुका है। एक बार फिर से हम इसे थोड़ा सा गूंद लेंगे। अब हम इसकी लोई बना के तैयार करेंगे। एक कप आटे से यहाँ पर चार पराठे बना के तैयार करेंगे। थोड़ा सा सरफेस में मैंने आटा डाल लिया है और इसको हम पहले आटे के डो को कटोरी टाइप का बनाएंगे, जैसे और पराठे बनाते हैं सेम उसी तरीके से। अब हम इसमें डालेंगे सत्तू का मसाला। ऐसे हाथों से दबाएंगे इसे ताकि ये बाहर नहीं निकले और इसे ऐसे फोल्ड करते हुए सील करेंगे। बहुत अच्छी तरीके से हमें यहाँ पर सील करना है, वरना ये जो सत्तू है ना सूखा सूखा होता है, बाहर आ जाएगा। इस तरीके से ऊपर से इसे लॉक कर देंगे, ऐसे घुमा घुमा के एक्स्ट्रा जो आटा है उसे निकाल लेंगे।
और इस तरीके से हाथों से इसे सेट करेंगे। और पहले हम क्या करेंगे ना, इसे इस तरीके से हाथों से प्रेस करते हुए थोड़ा सा हाथों की सहायता से ही इसे बेल लेंगे, ताकि जो अंदर का सत्तू है ना एकदम सेट हो जाए। और हल्के हाथ से बेलन से इसे बेलेंगे। बहुत टाइट मतलब बहुत तेज़ हाथ से हमें नहीं बेलना है, वरना क्या होगा ना, पराठे से अंदर से जो मसाला है वो सारा बाहर आ जाएगा। बहुत हल्के हल्के हाथों से इसे बेलना है, इस बात का यहाँ पर ध्यान रखें। और इसकी जो साइड्स है उसे थोड़ा पतला करें और बीच का जो भाग है उसे थोड़ा मोटा रखें। अब यहाँ पर तवा गर्म हो गया था, मैंने पराठे को डाल दिया है। एक साइड से पहले पराठा को सेक लेंगे बहुत अच्छी तरीके से और दूसरी साइड से अब हम इसमें लगा लेंगे घी। घी या तेल आप कुछ भी लगा सकते हैं, लेकिन घी में बनाएंगे तो ये बहुत टेस्टी बनेगा। ऐसे चारों ओर से इसमें घी लगाएंगे, सेक लेंगे दबाते हुए, ताकि ये किनारे में कच्चा ना रहे। अच्छी तरीके से इसे पका लेंगे। यहाँ पर इसको पकाना बहुत अच्छी तरीके से ज़रूरी है। ऐसे पकाएं, दोनों ही साइड से हम इसे बहुत अच्छी तरीके से सेक लेंगे, तभी ये पराठा बहुत टेस्टी लगेगा। ये बहुत अच्छी तरीके से मैंने पका लिया है इस पराठे को। अब हम इस पराठे को एक प्लेट पे निकाल लेंगे और सारे ही पराठे हम इसी तरीके से बना के तैयार करेंगे। बहुत अच्छी तरीके से हमें पराठों को यहाँ पर सेकना है। ये हमारा sattu ka paratha बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। ऊपर से घी लगा लेंगे और हम इसे सर्व करेंगे प्याज के रायते और दही वाली हरी मिर्च के साथ। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आए, चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करें। धन्यवाद।